हेलो दोस्तों आप सभी का सब्सी के जाने चैनल में बहुत बहुत स्वागत है आज मैं आपको पताऊंगा कि सी सी वीडियो जो कॉमेंट क्रेटिव वीडियोस होती है उसमें कहा जाता है कि उसको यूज करने पर हमें कॉपिराइट स्ट्राइक नहीं आएगी लेकिन बहुत इसमेमेस दृष्य में कॉमेंट क्रेटिव वार ब में बहुत है लुए आपको पता होगा उसको चैनल के लिखेंद्व कॉपिराइट तो फैंल की हम कईड़ं़ेंग्ड डाउनलोड करके उसको अपलोड़ कर देते हैं कोई भी सची वीडियो सेर्च करते हैं हम फिल्टर म तो जैसे हम सर्च करने के बाद हमें कोई वीडियो मिलते हैं उसको डारेक्ट डाउलोड करते हैं और अपने चैनल पर अप्लोड कर देते हैं तो ऐसा हमें नहीं करना होता है तो इससे तो copyright आने है हमें CC वीडियो यूज करने के लिए वीडियो मैनेजर में जाकर creator होता है नीचे सबसे नीचे creator होता है उसके अंदर जाकर वीडियो एडिटिंग होता है वीडियो एडिटिंग में जाने के बाद उसके अंदर तीसरे नंबर पे शायद CC का ब्लोग होता है उसके हमें क्लिक करना होता है फिर वहां पे वीडियो ब चाहिए तो वो सारे CC वाले song होंगे तो उसमें से हमें drag and drop नीचे लाना है उसको उसको अपने ही साफ से edit करना है उपर पट्टी के उपर सबसे उपर हमें उसका नाम देना है और वीडियो editing शुरू कर देना है और जैसे वीडियो editing होती है उसको हमें upload करना है तो इस तरीक से CC वीडियो यूज की जाती है डारेक्ट करने पर तो हमें copyright मिलेगी हम सिर्फ पर सिर्फ YouTube creator के ही creator से वीडियो edit करके CC वाली वीडियो को हम upload कर सकते हैं अब पहली बात तो यह रही चलो पहली बात आपको समझ आ गई और कुछ लोग ऐसे करते होंगे फिर भी उनको क्या होता होगे कि copyright strike आ जाती होगी अब इसका reason दूसरा वाला क्या है कि वहां से यूज करने के पाद भी हमें copyright strike आती है कुछ लोग आती है कुछ लोग तो ऐसे यूज करते हैं नहीं direct डाल देते हैं तो दूसरा reason बहुत ही बढ़िया और solid है जो कि बहुत कम लोगों को पता है इसमें मैं तीन जनों को include करूँगा एक मैं खुद को एक आपको जो मेरी वीडियो देख रहे हैं और एक 3% party को जो हम रख लेते xyz company है ठीक है xyz ने कोई गाना launch किया अपना खुद का गाना launch किया अब मैंने क्या किया xyz का गाना download कर लिया और उसको अच्छी से edit कर दिया अपने software यूज करके edit करने के बाद मैंने उसको अपने channel के ओपर upload कर दिया और उसका जो license होता है एक तो होता है standard license और एक होता है common creative license मैंने अपने channel पर उस xyz के गाने को अपने channel पर upload किया ही किया साथ में उसका जो license था मैंने cc रख दिया अब आपने क्या करा उसी गाने को search करा और आपको मेरा वाला गाना मिल गया उसका cc license था आप खुश हो गए चलो भाई यह cc license है copyright strike आएगे यह गाना डालता हूं बहुत सारे reviews आएगे चाहे आपने उस वीडियो को creator से जाके edit किया हो यह direct download करके edit करके डाला हो उससे कोई फरक नहीं पड़ता क्योंकि वो मेरी property थी यह नहीं ठीक है जाइड की बात कर रहा हूं एक वाईड ने बूला यह तो मेरा गाना है और आपकी वीडियो पर उसने copyright strike तुरंत भेज दी वो इन चीजों में deal नहीं करते अपने गाने पर तुरंत copyright strike भेज देते वीडियो हो गाना हो कुछ भी हो अगर हम दूसरी के कोई भी चीज यूज यूज करते है ना एक सेकेंड भी अगर उसकी उपर डिपेंड है वो copyright strike दे या ना दे उसने आपको copyright strike दे दी फिर आपने करा चलो मुझे copyright strike दे दी तो लेकिन मुझे copyright strike क्यों ने दी मतलब मैंने भी तो उसी की वीडियो यूज करी है मुझे तो copyright strike ने लेकिन आपको आ तो पूरी होने के बाद जब प्रोसेसिंग शुरू होती है तो YouTube वाला उसको पकड़ नहीं पाता क्योंकि प्रोसेसिंग में वो क्या चेक करता कि इस टाइप की वीडियो ओड तो नहीं है YouTube सेम तो सेम अब मैंने उसमें कुछ ना कुछ एडिट किया है तो वो कहां से पकड टो मैं यह कहने जाता हूं कि जो भी copyright श्ट्राइक आती है CC वीडियो पर वो इस रीजन से आती है क्योंकि सारी CC वीडियो आजकल यूट्यूबर की भरमार बरी जा रही है तो उनको जो सिस्टम था CC वीडियो को उन्होंने खराब करके रग दिया है क्योंकि वो खुद की CC वीडियो ना होके भी उसका license CC करके रख देते ताकि वो जल्दी से popular हो जाए क्योंकि CC वीडियो सबसे आद सर्च की जाती है क्योंकि जो नहीं यूट्यूबर है वो CC वीडियो सर्च करते हैं तो इस तरीके से उनका चैनल के सब्सक्राइबर बढ़ जाते हैं अब आपको समझ आ गया होगा कि आपके चैनल पर क्यों आप मेरे चैनल पर भी आज नहीं तो कल आ जागी यह मैंने एक एक्जामपल के तोर पर बता है भगवान ना करे कभी स्ट्राइक है क्योंकि मैं ऐसी वीडियो यूज करता ही नहीं तो मैं आपको समझाना चाता हूँ कि आप खुद की वीडियो बना लो तो आप उसी में सकस हो जाओ कोई आपको कॉपी राइट श्राइक दे ही नहीं सकता आप चाहे गुमा फिरा के किसी और की बाते खुद बोलो लेकिन वह आपकी खुद की वीडियो क्योंकि देखो किसी एक चीज का रूल सेम रहेगा वह आप ब खुद करी आपके ओपर कौपी राइट श्राइक आ गई और एक बंदे चाठ साल से उसके पास कौपी राइट श्राइक नहीं आई उसका भी सीज ओपर तो दोदिन में कौपी राइट श्राइक तो देखो कुछ ऐसे लोग उते जिनकी सीधी एक्स वाई जैड कंपनी जो मैंने एक्जामपल दिया था उनसे सीधी बातचीत हो रख्या होती है वो उनको परमिशन देता है कि आप मेरी वीडियो यूज कर सकते है वो सबको परमिशन थोड़ी दे रहा है वो उसको परमिशन दे रहा है वो बाकियों को CC लाइसेंस दिखा हुआ तो इसमें आपको भी नुकसान निय면 लेकिन enabling तीसरे percent को भी अंहुआ हो गया आपको सब कुसा什麼 आ गया हुआ अगर आपको वीडियो अहीं लिफ प्राइक करना ना बुले मैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुले । अइसे वीडियो में आपको लाक कर देता रह बाइ बाइ बाइ